हेलो एवरीवन, जय सिया राम, राधे राधे। कार्तिक मास के महीने को सर्वश्रेष्ठ बताया गया है और इस महीने में जब तप दान धर्म का जो फल है वो कई गुना होके मिलता है और इसी महीने में सबसे ज़्यादा दीपदान किए जाते हैं। दिवाली भी इसी महीने में आती है और अगर आप रोज़ कहीं दिया नहीं लगा पाते हैं, कहीं का भी जो है आपका नियम पूरा नहीं हो पाता, आप वर्किंग है या किसी भी कारण से, तो आप इस महीने में पूरे साल भर के लिए दीपदान कर सकते हैं। पूरे साल भर की 365 बाती का एक ही दिया बनाया जाता है और उस दिए को आप दान करके पूरे साल भर के उस जगह के नियम को पूरा कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रहता है। और अगर आप पहले से ही कहीं का करते हैं नियम तो भी अच्छा रहता है। कई बार भूल चूक हो जाए, कोई छूट हो जाए तो भी वो आपका जो है संपूर्ण हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि आप वो दिया बनाएंगे कैसे, कब बनाना है, कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है। आज की इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले तो देखिए आप बड़ा सा कोई दिया ले लीजिएगा। अगर आप मिट्टी का ले रहे हैं तो आप कोरा यानी कि नया लीजिएगा, या फिर आप चाहें तो इस तरह से नारियल से भी बना सकते हैं। दोनों ही तरीके सही हैं। तो देखिए नारियल को आप इस तरह से लंबे में काटिएगा, कटोरी की तरह आधा आधा मत काटिएगा, लिटा के इस तरह से काटिएगा ताकि वो दिए की सी शेप आ जाए इस तरह से, जैसे चोच सी निकली होती है। और आप चाहें तो इस तरह के दीपदान चाहे तो एक कर सकते हैं, पाँच कर सकते हैं, सात कर सकते हैं, ग्यारह कर लें, इक्कीस कर लें, एक सौ आठ कर लें, अपने हिसाब से, अपने सामर्थ्य के हिसाब से आप इस तरह के दीपदान कर सकते हैं। तो दिए आप अपने हिसाब से मिट्टी के या गोले के कोई भी ले सकते हैं। उसके बाद हम बाती बना लेंगे। तो देखिए आप कलावे से बना सकते हैं या फिर आप चाहें तो कच्चे सूत से भी बना सकते हैं, इस तरह का आता है। वैसे तो आप चाहें तो रुई से भी बना सकते हैं, लेकिन रुई से बहुत मोटी हो जाती है 365 बाती, इसीलिए इस तरह का कच्चा सूत या फिर आप कलावा ले सकते हैं। दोनों में से कोई भी ले लीजिएगा। उसके बाद सबसे पहले आप तार गिन लीजिएगा कि आपके कलावे के कितने तार हैं, क्योंकि तार के हिसाब से ही हम मल्टीप्लाई करके 365 करेंगे। तो देखिए यहाँ मेरा ये तीन तार है, तो मेरा कलावा जो है तीन तार का है। ये तीन का भी होता है, पाँच का भी होता है, सात का भी होता है। तो आप उस हिसाब से देख लीजिएगा आपका जो कलावा है, मोली है, वो कितने तार की है। उसके बाद देखिए इतनी हम लंबाई रख लेंगे अपनी जोत की, और उसके बाद एक, और ये पीछे से आके दो, अब ये तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, इस तरह से करके हम लपेटेंगे। आपको आधे में एक गिनना है इस तरह से, और हम इसे 122 बार लपेटेंगे और तीन से गुणा करेंगे 122 को तो हमें मिल जाएंगी तीन सौ छियासठ बाती। तो देखिए वीडियो में आपको थोड़ा स्पीड में दिख रहा होगा, लेकिन आप आराम से कीजिएगा ताकि आपकी कोई भूल चूक ना हो। हमारी जो है बाती आगे पीछे नहीं होनी चाहिए। इतनी मेहनत करके भी अगर एक दो चीज़ ऊपर नीचे हो जाए तो फ़ायदा नहीं है। तो देखिए इस तरह से मैंने ये अपना जो है लपेट लिया है हाथ में। उसके बाद कैंची से पहले एक साइड से कट करेंगे, देखिए इस तरह से, और अब दूसरी साइड से कट करेंगे तो ये देखिए इस तरह से।
तो ये हमारी जो है तीन सौ छियासठ बाती बन गई। अगर आपको कन्फ्यूज़न होती है 122 में या फिर आपके धागों के हिसाब से तो आप 10-10 की भी गुच्छी बना लें। जैसे इस तरह से करके 10-10 तार बना लें। इस तरह से आप बनाएंगे 10 के, एक बार 10 का बनाएंगे तो उसमें 30 बन जाती हैं। इसी तरह से 30-30 करके आप बनाएंगे तो आप आराम से कर सकते हैं। और देखिए तीन सौ छियासठ थी तो एक मैं इसमें से निकाल दूंगी तार। अब ये हमारी हो गई तीन सौ पैंसठ बाती। तो इसी तरह से आप बाती बना लीजिएगा, बहुत आसान है। आप एक बार बनाएंगे तो आप देखेंगे कि बहुत आसानी से आप बना पाते हैं। हल्का सा इसे हाथ से बट लीजिएगा ताकि ये इकसार हो जाए। और अगर आप कच्चे सूत से बना रहे हैं तब भी आप इसी तरह से बाती बना सकते हैं। तो इसी तरह से सब दियों के लिए हम तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ बाती बना के इन्हें कंप्लीट कर लेंगे। और जो बाती के लिए आप कलावा लेना वो पतले तार का ही लीजिएगा, बहुत मोटा तार होगा अगर तो भी आपकी जो बाती है बहुत मोटी मोटी बनेगी। उससे क्या है ना, घी तो कम आएगा, घी या तेल, बाती मोटी हो जाएगी और फिर हमारा दिया ज़्यादा देर नहीं जल पाता। और हमारा दिया हम जब साल भर के लिए जोड़ रहे हैं तो कुछ समय तो जलना ही चाहिए कम से कम। तो देखिए इस तरह से हम तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ की गुच्छियाँ बना लेंगे। तो अपने सभी दियों के हिसाब से बना ले, जैसा कि मैंने बताया एक दिया हो चाहे पाँच हो सात हो। तो इस तरह से हमने सारी बाती बना ली हैं। अब हम सारे दियों में अपनी बाती रख लेंगे। तो देखिए वैसे तो जैसे गोपाष्टमी वाले दिन गाय के लिए जोड़ा जाता है, आंवला नवमी वाले दिन आंवले के लिए जोड़ा जाता है, हर दिन के लिए अलग दिया है। मतलब मैं आपको आगे बताऊंगी कब आप कौन सा दिया जोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आप एक साथ जोड़ना चाहते हैं, आप नहीं जोड़ पाए तो भी आप एक साथ जोड़ सकते हैं। तो आप दिए चाहें तो इकट्ठे बना के रख लें इस तरह से, और जब जब जो स्पेशल दिन आए उस दिन वहाँ का दिया आप जोड़ सकते हैं। तो आपका पहले से जो है काम भी होगा और आपको याद भी रहेगा। तो देखिए हमने यहाँ दिए बना लिए हैं। अब इन दियों में हो सके तो आप देसी घी डालिएगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप तिल का तेल डाल सकते हैं, नहीं तो आप सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। देखिए आप अपने हिसाब से डालिए जैसा आपका सामर्थ्य हो, क्योंकि देखिए भगवान ने जैसा आपको दिया है आप उन्हें वैसा ही अर्पण कर सकते हैं। बाकी भगवान से हाथ जोड़ के प्रार्थना कीजिएगा कि आपको वो और अच्छे से अच्छा दें ताकि आप उन्हें और अर्पण करें। लेकिन अगर आपका सामर्थ्य है और उसके बाद भी आप नहीं करते हैं फिर गलत है। तो अगर जैसा भी आपका सामर्थ्य हो, जैसा आप कर सकें उस हिसाब से आप दीपदान ज़रूर करें। सबसे प्रथम आता है देसी घी का दिया, गाय का हो तो अति उत्तम है, नहीं तो कोई भी देसी घी चलेगा। दूसरे नंबर पे हमारा आता है तिल का तेल, शुद्ध तिल का तेल, और तीसरे नंबर पे आता है हमारा सरसों का तेल। तो उस हिसाब से आप देख लीजिएगा, आपको जैसा सही लगे, उचित लगे, उस हिसाब से आप अपना दियों में इस तरह से भर सकते हैं। तो देखिए पहले एक तरफ से बाती को डुबो लीजिएगा और उसके बाद पलट के फिर दूसरी तरफ कीजिएगा, क्योंकि बहुत मोटी बाती है ना तो सूखी सूखी रह जाएंगी तो तुरंत ही जल जाएंगी, तो ऐसे भी सही नहीं है। दिया काफ़ी समय जले, इसीलिए इस तरह से आप अच्छे से भर लीजिएगा उन्हें। उसके बाद हम अपने दिए को मिनसेंगे। मिनसना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम ये दीप दान कर रहे हैं और जब भी कोई चीज़ दान करते हैं तो उसे पहले मिनसते हैं। तो देखिए अपने पल्ले में, चुन्नी के या साड़ी के पल्ले में इस तरह से आप थोड़ी खीर ले लें दिवाली वाली, और खीर नहीं है तो आप चावल भी ले सकते हैं। उसके थोड़ा सा जल लेके इस तरह से फिरा देना है और सभी में छोड़ देना है। दो बार घुमाना है और सभी दियों में छोड़ देना है। पानी बहुत ज़्यादा मत लीजिएगा, कहीं आपके दिए में पानी पानी हो जाए वो जलने में दिक्कत करेंगे। यानी कि आपको थोड़े थोड़े से ना अपने दियों को इस तरह से खील से भर देना है। खाली दिए हम नहीं मिनसेंगे, नहीं जलाएंगे।
और खील को मैं यहीं पे रख लूँगी, क्योंकि जब हम दिए रखते हैं ना तो उनको नीचे आसन देना होता है मतलब कुछ रखना होता है तो यही खील के दो दो दाने रख के आप अपना दिया जोड़ सकते हैं। और देखिए ये हमने गोले के दिए बना रखे हैं ना तो ये लुढ़क ना जाए, इसीलिए नीचे मैंने सब में कटोरी रख दी है, क्योंकि अभी घी जो है तिया हुआ है, यानी कि पिघला हुआ है तो लुढ़क जाएगा तो सारा बह जाएगा। एक बार सेट हो जाएगा, उसके बाद तो नहीं बहता। और आप चाहें तो जो दिवाली के छोटे दिए होते हैं ना, वो आप इनके नीचे बैलेंस बनाने के लिए रख सकते हैं, जब दिया जोड़ेंगे तब भी। और बाकी एक बार जम जाएगा कि तब दिक्कत नहीं होती। तो सबसे पहले आप अपने दियो को इस तरह से जो है नमस्कार कर ले, चुचकार लें। अब बात कर लेते हैं कि आपको ये दीपदान कब, कहाँ और कैसे करने हैं। तो देखिए, कार्तिक मास में दीपदान का विशेष महत्व होता है। तो ये जो दीपदान होते हैं, ये कार्तिक मास में किए जाते हैं और कुछ लोग इसे संक्रांत वाले दिन भी करते हैं, तो आप संक्रांत पे भी कर सकते हैं। वैसे विशेष रूप से जो है कार्तिक में किए जाते हैं ये दीपदान। अब बात कर लेते हैं ये दीपदान आपको करने कहाँ कहाँ हैं। तो देखिए, सबसे पहला दीपदान आपको करना होता है गौ माता के निमित्त। तो देखिए, आप गोपाष्टमी वाले दिन इसे कर सकते हैं। सबसे पहले गोपाष्टमी ही आएगी, तो आप गोपाष्टमी वाले दिन गौशाला में जाके इस दीपदान को कर सकते हैं। और हो सके तो गाय का जो खूंटा होता है ना, वहां पे आप ये दीपदान करें, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि गौ माता के अंदर हमारे सभी दैवी देवता होते हैं। और देखिए, रोज रोज तो गौ माता के निमित्त हम दीपदान नहीं कर पाते हैं, तो इस तरह से अगर आप साल भर का एक बार दिया दान करेंगे तो आपको पूरे साल भर का पुण्य मिलता है। तो आप देख लीजिएगा, या तो आप गौशाला में कर सकते हैं, या अगर आपके आसपास कोई गाय रखते हैं तो आप उनसे पूछ के वहां भी कर सकते हैं। तो पहला दिया हमें गौ माता का दान करना है। और गोपाष्टमी वाले दिन आप कैसे पूजा करेंगे उसकी वीडियो चैनल पे आ चुकी है, जरूर देख लें। दूसरा दिया आप आंवला नवमी वाले दिन दान कर सकते हैं, जो कि गोपाष्टमी के अगले दिन ही पड़ती है। और आंवला के पेड़ की पूजा अर्चना कार्तिक के महीने में करने का विशेष महत्व रहता है। और देखिए, वैसे हम साल भर नहीं आंवला का जो है पूजन कर पाते हैं, और वैसे भी ऐसा कहा जाता है कि जितना पूजन मूर्तियों का या फोटो का करने से आपको लाभ नहीं मिलता, उतना जो है आप अगर वनस्पति का पूजन करते हैं तो आपको शीघ्र उसका जो है लाभ मिलता है। इसीलिए व्रत वगैरह में जो है पेड़ों का पूजन करने का विधान बताया गया है। तो आप जो दूसरा दिया है अपना वो आंवला में दान कर सकते हैं, आंवला दीपदान कर सकते हैं। तो दूसरा दिया हम आंवला में दान करेंगे। तीसरा दिया हमें करना होता है दान हमारी तुलसी माता के निमित्त। देखिए, वैसे तो हम अपनी तुलसी माता के निमित्त करते ही हैं दीपदान, पूरे साल भर अधिकतर सभी लोग करते हैं, लेकिन अगर आप जैसे भूल चूक हो गई है, बीच में रह जाते हैं, तो अगर आप इस तरह से तीन सौ पैंसठ वाला दिया दान कर देते हैं तो उससे क्या होता है, आपका पूरे साल भर का एक ही दिन में अच्छे से साफ सुथरा दिया दान हो जाता है। तो आप तुलसा माता के निमित्त कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, आपका जो चौथा दिया होता है वो हमें दान करना होता है हमारा गंगा जमुना माता का। तो देखिए, अगर आप कार्तिक नहा रहे हैं तो तो बहुत ही अच्छी बात है, तो तो आप पूरे महीने ही गंगा जमुना की कहानी सुन रहे होंगे, आप जो है गंगा स्नान भी कर रहे होंगे। और कार्तिक में जो है गंगा जमुना के स्नान का विशेष महत्व रहता है। तो आप उनके अगर कहीं जाके नहा रहे हैं किसी भी नदी वगैरह में तो आप वहां जाके दान कर दें, लेकिन हर बार पॉसिबल नहीं होता कि जाया जाए, तो उस केस में आप जो है गंगा जल आप किसी बर्तन में भर लें और उसको गंगा जमुना मानकर उनके आगे हाथ जोड़कर मन में ध्यान कर कर वहां अपना दिया जो है आप जोड़ लें।
ऐसा माने कि यही ये गंगा जमुना है माता, और वहाँ पे आप अपना दिया जोड़ सकते हैं। और इस तरह से आपको पूरे साल भर गंगा माता, जमुना माता के निमित्त दीपदान करने का लाभ मिलेगा। उसके बाद आप अपना पांचवा दिया जो है पीपल के पेड़ के नीचे ज़रूर जोड़ें, क्योंकि देखिए पीपल के पेड़ का जो है पूजन बहुत विशेष बताया जाता है और रोज रोज पॉसिबल भी नहीं हो पाता कि आप पीपल में जाके दीपदान करके आएँ और वहाँ भी लक्ष्मी माता और विष्णु भगवान का वास माना जाता है तो लक्ष्मी माता भी आपसे प्रसन्न रहेंगी। तो आप पीपल में दान ज़रूर करें दीपदान तीन सौ पैंसठ बाती वाला, तो आप वहाँ कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो अगर इनमें से आप कोई जगह चेंज करना चाहें तो भी, या अगर आप ज़्यादा दिए दान कर रहे हैं तो भी मैं आपको बता दूं, आप शिवालय में करके आ सकते हैं, यानी कि शिव जी के मंदिर में, जिससे आपको मंदिर में दीपदान करने का विशेष महत्व मिलता है। उसके बाद आप जो है मंदिर की चौखट पे एक दिया दान कर सकते हैं तीन सौ पैंसठ बाती वाला, जिससे आपको पूरे साल मंदिर की चौखट पे दीपदान करने का महत्व मिलेगा, जो है फल मिलेगा। आप बड़ के पेड़ में दान करके आ सकते हैं, तो इस तरह से आप बड़ के पेड़ में कर सकते हैं, केले के पेड़ में आप कर सकते हैं, जहां पर भी विष्णु भगवान का वास होता है। जो भी आपके दई देव हों, आप वहां पे पूरे साल भर का ये तीन सौ पैंसठ दीप दान करके आ सकते हैं। और उसके बाद जो है आप अपनी दहलीज पे ये दान कर सकते हैं, इससे आपको पूरे साल भर दहलीज पे दीपक दान करने का फायदा मिलेगा। तो देखिए इसी तरह से जो है आप अगर पांच से ज्यादा दीपदान करते हैं तो आप इन इन जगह पे दीपदान कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से आप साल भर का तीन सौ पैंसठ बाती वाला दीपदान कर सकते हैं। I hope मैंने आपके सभी डाउट क्लियर कर दिए होंगे। तो वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और पसंद आई हो, थोड़ी भी यूज़फुल लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल पर बने रहें और कमेंट बॉक्स में जय सिया राम लिखना ना भूलें। जय सिया राम, राधे राधे।